उस बिलीफ पे कि मैं नवाज उदिन बनूगा ठीक है पैशन बात अलग है आपकी बिलीफ बात अलग है बट समवेर यह रियलाइज के नहीं यह मेरे लिए नहीं है यह नहीं लोग रियलाइज करते हैं पैशन होना बहुत सही बात है पैशन के साथ जोड़े रहना अच्छी एक sprawd हर बार एक नया कि Rapid वर यह इसा लेकर रहते हो की सीधे पड़िक पे एक दम चिपक जाता है यह भी क्रेक्टर है 강्यालाइज को मैं 없습니다 क्यूंकि कैशन में महुं महारा इतनी मेशन करते हैं अबने लोग को पसंदा रहे आरी एकंशन Straight को मैसे हआ गुष्रति से जादा प्रिवाशा जो होती थी तोड़े लाउड होते हैं तोड़े जैजी होते हैं तोड़े जैजी होते हैं जैजी होते हैं तोड़े से ओड़े जैजी होते हैं तोड़े से ओड़े होते हैं तोड़े से ओड़े होते हैं तोड़े से ओड़े होते हैं तोड़े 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 होते हैं तो तो हम जब यह करेंगे तो हो सकता है कि कहीं एक अधी लाइन को गुज़ादी ना जाएगा लेकिन उसकी हिंदी बहुत साफ रहे कि ना कि जैसे लोगों ने प्रजेक्ट किया जैसे लोगों के दिमाग में एक इमेज है वैसी रहे इस तरह से एक कारेक्टर को थोड़ा से दिफरेंट करने के कोशिश की है एवन लुक वाइस एवन दे काइंड़ लाइज वी स्पीक को हिंदी उसकी थोड़ी से साफ रखते हैं जहां लगे की हुस्बंग बात कर रहे है तो वहां पे एक अधा गुज़ादी वर्ड़ादी अधा दोबी इचाहे तो डोबी यह जो है वो तिपिकल गुज़ाती लोग घर में बोलते हैं तो हमने का कि उसको यूज करेंगे कहीं कहीं एक दो वर्ड़ कहीं एक सेंकेंज लिकिन जादा तर हिंदी रखेंगों और हिंदी बहुत साफ रखेंगे तो थोड़ी से उस तर तो इसमें लाओ करने की सिरूटनी होती है अगर उसको अगर सट्रे करोगे तो जादा बहतर रहेगा है पिस हर बार आप लाओ करते हैं तो लोग को लगता हिया यह बड़ जादा हो रहा है और क्यूंकि लोगों का टेस्ट बदल रहा है हम अगर उस टेस्ट के इस आप से जलेंगे तो लोगों को पस्नद आए गा लोग अज इतना सारा काम लोगों का देख रहे अज है अगर आप टीवी कर रहे हैं कोई भी माध्यम में आप की कर रहे हैं अगर आप रेलिवंट नहीं रहेंगे तो लोगों को पस्न आए रहने के लिए भी आपको Аपनी opeaki mogelijk grasses उस स्टाइल थोड़ी सी ड hakkे? एचरणे हैं? ड हम फ्टूटी रेलिवेंट करते हैं. तु आधि रिख करते हैं कि ठोड़ी सी रिलीवेनट रहें आ कि लंबा चलें और लोह स्कोदीन मैं और एंट्रेंiron आ यह इनला सोचते हैं यह पब्लिक सब्सक्राइफ करी मैं एक दम क्लिर रहता हूं मेरे प्रोवेशन दीलिंगे कि अगर मैं टेलिविशन करता हूं तो टेलिविशन में दू कंडिशन्स यह रहती हैं कि मैं पूरे थर्टी देस नहीं करूंगा और मैं सारी फिल्म में या दूसरा काम आएगा वो भी नहीं करूंगा लेकिन कुछ करना लेकिन करना तो मैं आपको रिक्वेस्ट करोंगा कि प्लीज मुझे एग्जस कीजिए अगर कर सकते हैं तो मैं वो काम करना चाहूंगा ओकी आट इन फाक्क मैंने जहां दिक एगर काम करते हैं तो आपको दास काम आते हैं और जब काम नहीं होता है तो तो एक वी आता है तोग काम या आता है तो मैं अगर रहते हूंगे प्रदूक्षिन टीम के करना की अगर नहीं कर पाते हैं, उनकी भी मजबूरिया होगी है, तो समझते हैं, लेकिन जब हो सकता है, तो करते हैं. तो इतने सालों बाद भी आप इतने पैस्टनेट हैं कि अभी भी नया नया काम ढूंदे रहते हैं, क्यों नहीं? और एक पात आपसे एक और मुझे जो परसनली पूछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं है, कई फिल्मों में आप सिल्फ एक दो सीन के लिए आएं, लेकिन वह भी एकदम राइस्टर हो जाता है, क्यों आप आप सेन ही conservative जीतनी एक पुरी फेल्म के लिए एक करेटर लेका तो मैंनत तो करते हैं, जैसे अभी एक फिल्म हमने कीता है, Welcome अनीज भाई के साथ मैंने act फिल्म की no entry, अब नो एंट्री इतनी बड़ी ही जाए जोगो मेरा चारक्टर इतना पसंदाएगा, तो बीज़ानेस मुझे अंदाजा नहीं था, एक फिल्म की थी, मैं नाम नहीं थू, मुझे अलागा है यह फिल्म, मुझे मज़ा है, मैं हिट हो जाओंगा, मुझे और काम मिलेगा, येकिन ऐसा हुआ नहीं, तो होता किया है कि जो आप एक्सपेक करते हैं, मैंन तो सभी करते हैं, मैंन हम हर क्रेक्टर में करते हैं, तो जब अनीजमे के साथ 9 एंट्री की, तो 9 एंट्री के बाद उमने वेलकम के लिए मुझे बुला है, तो इतने पैशनेट हैं काम के लिए, तो ठीक है, दिन में हम 5-6 मिनट की शूट करते थे, लेकिन सब लोग इंवल्ल रहते हैं, और वो शुरु-शुरूर का वक था, तो अनीजभाय ने कहा कि दुबए ही आना है, और कुछ 15-16 दिन का शडील था, मैं नहीं नहीं खलपा हूँगा मेरे, तो ये शोर चल रहा है, तु मेरी फिल्म के लिए मना करें, मैं आपको मनानी करो, मेरी ये प्रॉल्म है, ठीक ठीक, ठीक, अनीजभाय संझे है, फिर अनीजभाय ने बुला कि अभी एक सीन है, ये लोनाला में शूट है, तुर को आना पड़ेगा, एक ही दिन का शूट था, तो फिर मैंने प्रॉडक्शन से रिक्वेस्ट के, एक साफसे, तुझे रिवला ठीक है, तो तुझे एक दिन के लिए तो तुझे एक जिस्स कर सेतना। कानून नाम की कोई चीज होती है या नहीं? ने डरीमत, डरीमत, मैं सिरुफ दिखने में खदरना कूँ, लेकिन आज मी बहुत ही अच्छा हूँ. वो मैं एक दिन में जाके वो एक सीन था, वो एक सीन था, वो करके आया है, तो उसका अप्रिशिश्या है, कोई भी काम, वो नजर आता ही है, तो कैमेरा आपसे ज्यादा स्मार्ट है, तो कैमेरा आपको पकड़ लेता है, कि यह ठीक नहीं है. कब आपके माइंड में इरादा किया कि मैं अक्टर बनूगा? कीड़ा तो बच्पन से था, क्योंकि मैं इंटर स्कूल करता था, इंटर कॉलिजट करता था, लेकिन क्योंकि हमारा एकनोमिक बेग्राउंड थोड़ा सा लो था, तो होता है कि जब आप घर के बड़े हों, आपको नौकरी करनी है, आपको परिवार को उपर लाना है, एक बड़े बेटे की जिम्मेदार ही रहती है, जो हम, हमारे एक्चुली फीड किया जाता है, कि जैसे आपका एक्डूकेशन खता हूं, आपको जॉब करनी है, फादर को हेल्प करनी है, घर, तो यह दिमाज में था, तो मैंने डिसाइड किया कि नहीं, मुझे कुछ नहीं करना, मुझे पसंद बहुत था, यह वो, लेकिन मैंने उसको अवाइड किया, मैंने MBA किया, जॉब की, लेकिन जो एक्टर का कीड़ा था वो जा नहीं रहा था, तो जब मुझे इसा लगा कि हाँ थोड़ा सा तो सेटल हो गया, मैं चॉल से मैं एक फ्लैट में आ गया हूँ, एक छोटी सी गाड़ी भी है, मैं अभी रिस्क ले सकते हैं, तो उस दिन ओवरनाइट जोड़ थी, बहुत बुड़ी जोब थी, ओवरनाइट छोड़के सीधा इधर आगा, अभी पीशे मूड़के देखा नहीं, तो यह होता कि जब आपकी पैशन होती है, आपको सोने नहीं देखी है पैशन, तो पर्टिक्लिली यह फिल्ड के पैशन ऐसी है, कि मैं ऐसे रहता था, मेरी वाइफ मुझे बहुत सपोर्ट किया, मेरी पैरेंट्स से सपोर्ट किया, मेरी वाइफ मुझे, तो मंडे दू फरेडे तेरा दिमाग बहुत खराब रेता है, बिकर तु जॉप पे जाता है, साटरड़ संडे जब तेरा थेटर में शोग होता है, तब तो सुगे से अच्छे मूड में ते गाना बना गाता है, तो मंडे दू फरेडे तेरा बहुत बिमाग खराब रेता है, शी मेड मी रियलाइज कि बास तेरे को यही करना चाहिए, बद पोडिशन लेने के लिए मुझे कुछ 15-17 साल लग गया है, पर होता है, जब दे रहा है दुरुस्ता है, लेकिन जब आयत एक दम, नौट रपेंडिंग बिकज जो भी काम किया है, लोगों ने पसंद किया, आज जो भी पोडिशन पे हैं लोगों के प्यार की वज़े से, तो हैपी, वेरी हैपी. जब आप इरादा करते हैं तो आपका तो पैशन साथ में होता है, लेकिन जो आसपास के लोग होते हैं, उनके देमांग में डॉट्स होते हैं, शक्स होते हैं, क्या-क्या कहते थे लोग, जब आपने बुला कि मेरे को एक्टर बनना है, प्रोफेशन है. सबसे बड़ी बात थी अगर आपकी फैमिली आपके साथ है ना, और मेरे दोस्त हैं, ऐसे जेडी है, आतिशे, देवेन और विपुलशा, हम पांच दोस्त हैं कॉलिक से, मैं जॉब करता था वाकि सब इसी फिल्ड में थें, तो मिरे बोलता है, तू क्यों नहीं छोड रहा है जो, करको काम की परोलम है, काम हम लोग देंगे, तू छोड़, तू चोड़, तू चोड़, और हिम्मत दिलाते थे, और फैमिली जो थी उती है, बटा क्या होगा इद्वोस्त, कि दू साल नहीं कमाएगा, तीन साल नहीं कमाएगा ना, उतना तो हम लोग चला लेगी भार, तो यह जो फैमिली और फ्रेंड्स का सपोर्ट है ना, उससे बड़ी कोई सिस्टम नहीं हो सकती है, तो आपके दूसरी मा के बेटी हैं, और आपकी दीवी और आपके पैरेंट्स आपके साल करेंगे, तो फिर किसी की जरूत नहीं होती है, और खुद में एक confidence था कि कुछ नहीं तो थेटर करके भी अपना गुजारा चल जाएगा, तो हम honesty से hard work करने वाले इंसान हैं, वही मानते हैं कि hard work करेंगा, कभी नहीं कभी तो पेओफ करेंगा, दो साल नहीं, पांत साल नहीं, दस साल बाद, उतनी स्रगल के लिए तयार थे, mentally, बट बगवान की दया देखिए, पहली फिल्म की वह हिट हो गई, पहला टीव सीरीज की और वह हिट हो गया, तो फिर… इवन comedy shows में भी जो आप एक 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 उसके लिए जाते हो, एंट्री के लिए तो भी वह लोग पसंदे है, तो वह है कि जो भी काम की है ना लोगों निसरा है, तो उससे बड़ी बात क्या हो सबते है कि जिस काम के लिए आप आये हो, इस काम के लिए आपने रिस्क लिया, यह काम फल रहा है, पर फल रहा है इसलिए उससे बहक नहीं जाना है, और मीचे जूपने और महनद करनी है, ताकि लबे ताइयं पर चल सकते हैं, अगर इस जादा उपर ऐसे हो जाते हैं, तो शायद भी आम इंटर्वी भी नहीं कर रहे होते हैं, तो यही जरिया यही है, अप जिस तरह से आये, जॉब करने के बादा है, बहुत कम लोगी हैमत कर पाते हैं, आपकी बात से मैं यह सोच रहा हूँ कि क्यों आप पुड़ा सा उनको इंस्पायर करें, जो लोग अभी भी जिन्दा तो हैं पर जी नहीं रहें, अपने पैशन को फॉलो नहीं कर रहें, और अभी भी 527 की जॉब में हैं, क्या वाकई उनको अपने सपने की सुननी चाहिए? 100% सुननी चाहिए, पर एक बात यह होता है, कि हर इंसान शायद मेरी तरह लगी नहीं हो, मैं सिफ कौशियस कर रहा हूं, मैंने ओरनाइट जॉड़ दी, मैंने जाके बूल दी, मुझे नहीं करनी है जॉड़ दी, बहुत बड़ी जॉड़ थी, अधिती बिल्ला में था मैं, हो भी successful रहा है, हर इंसान जो passion, अपनी passion लेके जीतना है, जॉड़ कर रहा है, वो 9-5 कर रहा है, उसको छोडना है, छोडने ही पाता, अगर छोडने के बाद, successful ना हो, उस passion में, I would suggest, give yourself some time, not more time. Sometime, समझो, आप में रिसाइड गया, मैं पच्ची साल कहूं, सत्ता ही साल कहूं, मैं तीन साल दोंगा अपने आपको, अगर तीन साल में, मैं अपनी passion में कुछ नहीं कर पाया, I'll go back to the alternate profession, or whatever I was doing. होता किया है, कि आज हम बहुत लोगों से मिलते हैं, जो अलग-अलग शेहर सों आते हैं, कि हम एक्टर बनने हैं, कुछ लोग इसलिए बनना चाहते हैं, कि उनको लगता है कि उसमें talent रहे, कुछ लोग इसलिए बनना चाहते हैं, कुछ लोग इसलिए बनना चाहते हैं, कुछ लोग इसलिए बनना चाहते हैं, मैं बोलता हूँ कि बटा, आया है ठीक है कि दू साल कर ले तीन साल कर ले अपने आपको टाइम दे कि अगर तीन साल पांच साल मेरा कुछ नहीं हुआ तो मैं वापस चला जाओंगा और कुछ और करूँगा अगर तो यहीं खपने के लिया है तो बटा वो सही नहीं है क्योंकि आपको लाइफ मिलिए आप 75 साल आप लाइफ एक्पेक्टेंसी आप 25 साल के हैं पचास साल आपकी लाइफ है अगर आप 25 साल यहीं गुजार दोगे कुछ नहीं होगा आप फ्रस्टेट होगे आप एक समझने वाली बात है कि नहीं यह तो मेरे पस तैलन नहीं आप करना चीख यह स्वाच्छ ज़िए लोग ज़्याइज नहीं होता लोग यह रेलाइस नहीं होता लोग इसलिए लोग जादा फ्रस्टेट होते हैं हम देखे हैं जो एक दो दिन के काम के लिए आता है उसके तक tive जब उनको दी झाए आँ कि डिख्रों के लिए काम के लिए Sabrina कि मैं उनको पूंचता हूँ किग्ले काम क्या दो का सार睇 इजनो के लिए अविग और को एक आदमी नवाज अदिन बनता है. एक्सेप्शन केस को आप लेके उस बिलीफ पे कि मैं नवाज अदिन बनूँगा, ठीक है, पैशन बात अलग है, आपकी बिलीफ बात अलग है. But somewhere you are to realize कि नहीं है, यह मेरे लिए नहीं है, यह नहीं है, लोग रियलाइस करते हैं. पैशन होना बहुत सही बात है, पैशन के साथ जोड़े रहना अच्छी बात है, पैशन को लेके आप जो काम कर रहे हो छोड़के पैशन के पीछे परसू करना अच्छी बात है, लेकिन अगर वो नहीं हासिल हो रहा है, तो एक second thought देना, एक second alternate thought होना जरूरी है, otherwise you are wasting life, तैंक यू बच्छी, तैंक्स अराट झाल